हेलो दोस्तों, मैं हूं ब्रिजेश मौर्य, आपका हमारे YouTube channel Yash computer institute में स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि अगर आप एक किसान हैं और अपने धान को सरकारी दामों पे बेचना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक ऑनलाइन registration करना पड़ता है। यह ऑनलाइन registration आप कैसे करेंगे, आज मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए बिना टाइम गंवाए हम शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने वेब ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। वेब ब्राउज़र को ओपन कर लेने के बाद आपको टाइप करना है F C S dot U P dot N I C. जैसे ही आप इसको टाइप करते हैं, इसको टाइप करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से वेबसाइट दिखाई देगी। आपको इस पे क्लिक करना है और जैसे ही आप इस पे क्लिक करते हैं, इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे उत्तर प्रदेश खाद्य एवं रसद विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी। इसमें ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे आना है खरीद हेतु किसान पंजीकरण। आप जैसे ही यहाँ से खरीद हेतु किसान पंजीकरण पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से आपको इंटरफेस दिखाई देगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि खरीद हेतु किसान पंजीकरण में आपको आना है और यहाँ पे लिखा हुआ है Dhan kharid hetu kisan panjikaran। अगर आप धान के लिए पंजीकरण registration करना चाहते हैं तो आपको इस पे क्लिक करना है और जैसे ही आप इस पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस दिखाई देगा जिसमें धान खरीद हेतु किसान पंजीकरण के लिए कुछ यहाँ पे महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। आप इसे बिल्कुल पूरी तरह से पढ़ लें और पढ़ लेने के बाद जैसे ही आप यहाँ से नीचे आते हैं, आगे बढ़े पे क्लिक करना है और जैसे ही आप आगे बढ़े पे क्लिक करते हैं, आगे बढ़े पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस दिखाई देगा। इसमें यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टेप वन से आप नवीन पंजीकरण कर सकते हैं। स्टेप टू से अगर आपके पंजीकरण में किसी भी प्रकार की त्रुटि है तो आप उसे संशोधन कर सकते हैं। स्टेप थ्री से आप अपने पंजीकरण का एक ड्राफ्ट प्रिंट आउट ले सकते हैं और स्टेप फोर से आप अपने पंजीकरण को लॉक कर सकते हैं। स्टेप फाइव से आप अपने पंजीकरण की फाइनल प्रिंट आउट ले सकते हैं। स्टेप सिक्स से आप यहाँ पे भुगतान हेतु अपने बैंक की स्थिति को चेक कर सकते हैं। तो आज हम आपको इन सभी स्टेप्स के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं स्टेप वन से नवीन पंजीकरण। आप यहाँ पे जो भी किसान अपना नया पंजीकरण करना चाहते हैं, यहाँ पे अपना आधार नंबर इंटर करेंगे। आधार नंबर इंटर करने के बाद ये जो आपको कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, आप इसे यहाँ पे फिल करेंगे और फिल करने के बाद आप यहाँ पे सही का चेक लगाएंगे। इसके बाद आगे बढ़े पे क्लिक कर देंगे। आप जैसे ही आगे बढ़े पे क्लिक करते हैं, आगे बढ़े पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि किसान का व्यक्तिगत विवरण आपको पूरी तरह से दिखाई देगा, जैसे कि किसान का क्या नाम है, क्या जेंडर है और फिर आधार में जो आपकी पंजीकृत मोबाइल होगी ये मोबाइल नंबर आपको दिखाई देगी। पिता या फिर पति का नाम आपको यहाँ पे दिखाई देगा, किसान की श्रेणी दिखाई देगी, आपको यहाँ पे जन्मतिथि एंटर करनी है, इसके बाद आपका यहाँ पे पता भी दिखाई देगा। तो चलिए हम यहाँ पे जन्मतिथि को एंटर कर लेते हैं। डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद आपको यहाँ से नीचे आना है और नीचे जैसे ही आप आते हैं, नीचे आने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे कि ये आपकी पूरी जानकारी भरी हुई है ऑलरेडी। कारण यह है कि ये जो किसान हैं इनका पहले से registration पिछली साल हो चुका था और पिछली साल के registration के कारण इनका जो भी डिटेल्स है ये पिछला यहाँ से उठाया जा रहा है। अगर आप इसे बदलना चाहते हैं तो बदल भी सकते हैं, अगर आप इन्हीं डिटेल्स को रखना चाहते हैं तो आपको इसमें कुछ भी चेंजेस नहीं करने हैं। इसके बाद आपको यहाँ से नीचे आना है और नीचे आने के बाद आप यहाँ पे किसान की भूमि का विवरण देखेंगे। अगर आपने पहले से इसमें किसान की भूमि का विवरण दे दिया है तो आपको यहाँ पे ये सब कुछ दिया हुआ दिखाई देगा। आप इसे चाहे तो संशोधित भी कर सकते हैं, आप इसे चाहे तो डिलीट भी कर सकते हैं, आप इसमें चाहे तो और भी यहाँ पे अपनी भूमि को ऐड कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ से ये नीचे आना है और नीचे आने के बाद ये सभी जानकारियों को आप अच्छी तरह से चेक कर लें। चेक करने के बाद आपको यहाँ पे ये जो कैप्चा कोड दिया गया है इस कैप्चा कोड को फिल करना है और फिल करने के बाद आपको यहाँ से पंजीकरण करे पे क्लिक करना है। इसके बाद आप यहाँ से स्टेप टू पे आ जाएंगे और स्टेप टू पे आने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि स्टेप टू पे पंजीकरण का संशोधन होता है। आपने स्टेप वन से नवीन पंजीकरण किया और जैसे ही पंजीकरण किए, पंजीकरण करने के बाद यहाँ पे आप स्टेप टू पे आ जाते हैं और स्टेप टू पे आने के बाद ये पंजीकरण संशोधन का विकल्प आपको यहाँ पे दिखाई देता है। आप चाहें तो इसका यहाँ से प्रिंट आउट ले सकते हैं और अगर आप यहाँ से चेक कर लेते हैं तो चेक कर लेने के बाद आपको यहाँ पे स्टेप थ्री पे जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि स्टेप थ्री पे भी आप अपने पंजीकरण का ड्राफ्ट प्रिंट आउट ही ले सकते हैं। आप यहाँ से डायरेक्टली स्टेप फोर पे जा सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ से स्टेप फोर पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद आपको यहाँ से आधार कार्ड संख्या भरनी है। इसके बाद आपको यहाँ से ये कैप्चा कोड फिल करना है और कैप्चा कोड फिल करने के बाद आपको यहाँ से इसे एक्सेप्ट करना है और एक्सेप्ट करने के बाद आपको आगे बढ़े पे क्लिक करना है। और जैसे ही आप यहाँ से आगे बढ़े पे क्लिक करते हैं, आगे बढ़े पे क्लिक करने के बाद आप स्टेप फोर पे आ जाते हैं, पंजीकरण लाग पे। आप यहाँ से इसमें कुछ यहाँ पे दी गई नोटिस है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी आवेदन की प्रक्रिया आपकी अपूर्ण है, कृपया नीचे दी गई जितनी भी प्रविष्टियां हैं उनको भली भांति यानी पूरी अच्छी तरीके से आप चेक कर लें। और चेक कर लेने के बाद यदि अगर इसमें कोई भी गलती हो और उसमें संशोधन की आपको ज़रूरत है तो आप यहाँ से जा करके स्टेप टू से पंजीकरण संशोधन के माध्यम से कर सकते हैं। और यहाँ पे स्टेप फोर से अगर आप एक बार लॉक कर देते हैं तो लॉक कर देने के बाद ये जो आपका आवेदन पत्र होगा इसमें किसी भी प्रकार का संशोधन नहीं किया जा सकता है। तो आप इसे ध्यानपूर्वक आप यहाँ पे नीचे ड्रैग करके इसे पूरा चेक कर ले कि क्या आपने इसे सही फील किया है।
आप अपने आवेदन पत्र को लॉक करने से पहले यहाँ से ये जो नोटिस दी गई है इसको पूरी तरह से अच्छे तरीके से पढ़ लें और यहाँ पे यह घोषणा पत्र दिया गया है, इसको आप पूरी तरह से पढ़ लीजिए। और पढ़ लेने के बाद आप यहाँ पे सही का टिक लगाएंगे और सही का टिक लगा लेने के बाद आपको यहाँ से लॉक करे पे क्लिक करना है। और जैसे ही आप लॉक करे पे क्लिक करते हैं, लॉक करे पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे यहाँ से एक ओटीपी गई है और ये मोबाइल नंबर आपका कौन सा है यहाँ पे आपको दिखाई देगा। इसके लास्ट थ्री डिजिट्स आपको उसी मोबाइल नंबर पे ओटीपी गई है और ये पाँच मिनट के लिए वैलिड रहता है। आप यहाँ से जो आपकी मोबाइल पे ओटीपी गया है आप इसे यहाँ पे फिल करें और ओटीपी फिल करने के बाद आप यहाँ से वेरीफाई ज़रूर कर लें। अगर आप यहाँ से आपकी मोबाइल नंबर पे ओटीपी नहीं जाता है तो आप यहाँ से रिसेंड ओटीपी भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ये पाँच मिनट का टाइम आउट रहता है। तो चलिए हम यहाँ से ओटीपी फिल कर लेते हैं। ओटीपी फिल कर लेने के बाद आप यहाँ से वेरीफाई पे क्लिक करें। वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि किसान का विवरण सफलतापूर्वक लॉक हो गया है। आप यहाँ से ओके पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ से इसका एक प्रिंट आउट ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे स्टेप फोर में पंजीकरण लॉक दिखाया गया है। यहाँ पे किसान का जो पंजीयन आईडी होगा ये आपको दिखाई देगा और यहाँ पे विक्रय हेतु अभी आपको लंबित दिखाई देगा, जिसमें खतौनी का नाम मिसमैच लंबित आपको दिखाई देगा। यहाँ पे भूमि सत्यापन लंबित आपको दिखाई देगा, पीएफएमएस बैंक खाता लंबित आपको दिखाई देगा, हिस्सेदारी एसडीएम के द्वारा ये भी आपको लंबित दिखाई देगा। आप यहाँ पे इस पंजीकरण प्रपत्र का एक प्रिंट आउट जरूर ले लें और प्रिंट आउट लेने के लिए आपको यहाँ से प्रिंट विकल्प पे क्लिक करके इसका एक प्रिंट आउट ले लेना है। तो सो I hope दोस्तों अब आपको यह पूरी तरह से समझ में आ गया होगा कि किस तरह से आप अपने धान को बेचने के लिए अपना registration करेंगे। यदि अगर आपने पिछली साल registration किया है तो आपकी जो डिटेल्स होगी कुछ डिटेल्स उसमें फील हुई दिखाई देगी। अगर आप नई तरीके से अपना registration करते हैं तो उसमें कुछ अदर जानकारियाँ जो होती है वो आपको फील करने की आवश्यकता पड़ सकती है। अगर आप ऐसे ही और वीडियो चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हम धान से रिलेटेड और वीडियोस आपके लिए लाते रहें। जय हिंद, नमस्कार दोस्तों।